मन को सन्यासी बना और यज्ञार्थ कर्म कर। ये गीता का कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है जो भगवान कृष्ण बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि सन्यासी मन ही सही निर्णय ले सकता है। जब आपका मन किसी चीज़ से ढका हुआ है, चाहे वो मोह है या कोई भी चीज़ है, वो सही निर्णय नहीं ले पाएगा। और यज्ञार्थ मतलब भलाई के लिए कर्म करो। अब इसमें आपको लग रहा होगा कि भलाई के लिए कर्म करने से एक्चुअली आपको जो चाहिए वो आपको तभी मिल सकता है जब आप भी वो दें जो दूसरों को चाहिए। जैसे सूर्य प्रकाश देता है तो उसको रेस्पेक्ट मिलती है, इसी तरह से है। तो आगे बढ़ जाते हैं। धनु के लिए जो अप्रैल का राशिफल है वो क्या लेकर आया? बहुत बड़े बड़े परिवर्तन है। सबसे बड़ा तो गुरु का ही परिवर्तन हो रहा है, जो आपकी कुंडली के सबसे महत्वपूर्ण ग्रह हैं। इसके साथ साथ शुक्र अपनी राशि में आएंगे और साथ में मंगल भी राशि बदल रहे हैं। तो चलिए आ जाते हैं ग्रहों की स्थिति पर और उससे देखेंगे फिर उसका आपके करियर पर, आपकी पढ़ाई लिखाई पर, आपके काम धंधे पर, जॉब पर, बिजनेस पर, फॉरेन यात्राएं पर या फिर आपके स्वास्थ्य पर क्या फर्क पड़ेगा, मैरिज लाइफ पर, प्रेम पर, सभी बातों को हम देखेंगे। तो देखिए शनि जो है वो तृतीय भाव में है और कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। ये तृतीय भाव है, पहला, दूसरा, तीसरा, ग्यारह नंबर मतलब कुंभ राशि। चौथे भाव में गुरु और शुक्र का योग है, गुरु और सूर्य का योग बना हुआ है चौदह तारीख तक। इसको फेम का योग मानते हैं, एक अच्छा योग है और आपकी कुंडली के गुरु और सूर्य कारक भी हैं। ये चौदह तारीख तक है। इसके बाद कुछ अंतर आएगा। क्या आएगा कि चौदह तारीख को फिर सूर्य जो है मेष राशि में जाके उच्च के हो जाएंगे और गुरु तो यहीं रहने वाले हैं। कब तक? इक्कीस तारीख तक। पर इक्कीस के बाद गुरु भी यहाँ चले जाएंगे। तो ये परिवर्तन होगा, इसके बारे में हम बात करेंगे। इसके साथ साथ जो आप शुक्र देख रहे हैं, ये जो शुक्र हैं ये मेष में आपको जो दिखाई दे रहे हैं, जो राहु के साथ है, जो एक बहुत महत्वपूर्ण योग है, इसके बारे में बात करेंगे। पर ये योग सिर्फ छह तारीख तक रहे। छह तारीख को ये आपके छठे भाव में वृषभ राशि में पहुंच जाएंगे। राहु बुध का संयोग ऐसे ही बना रहेगा पंचम भाव में मेष राशि में, पर इक्कीस अप्रैल से बुध जो है वक्री हो जाएंगे। ये एक यहाँ पर बड़ी बात रहेगी। साथ में मंगल को आप देख रहे हो पूरे महीने आपके मिथुन राशि में रहने वाले हैं, सप्तम भाव में रहने वाले हैं, पंचमे सप्तम में। तो ये ग्रह स्थिति रहेगी। चंद्रमा महीने के शुरुआत में पहले दिन कर्क में रहेंगे और केतु आप देख सकते हो एकादश भाव में तुला राशि में बैठे हुए हैं। ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब आ जाते हैं इसका क्या रिजल्ट होगा, फिर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स भी देख लेंगे। चंद्रमा के गोचर के अनुसार जब वो शनि के साथ होगा, केतु के साथ होगा, गुरु के साथ होगा, छह आठ बारह में होगा, ये सब भी देखेंगे। पर सबसे पहले जो सबसे महत्वपूर्ण इस साल की घटना कहोगे आप क्या, कि गुरु अब बारह साल बाद अपनी राशि मीन को छोड़कर अपने मित्र की राशि मेष में जा रहे हैं, मंगल सेनापति की राशि में जा रहे हैं और गुरु खुद गुरुदेव हैं, सेनापति की राशि में जा रहे हैं। गुरु मंगल योग के बारे में आपने सुना ही होगा, जहां धर्म भी हो और एक्शन भी हो, बहुत शुभ माना जाता है, हिम्मत भी होती है व्यक्ति के अंदर और सही निर्णय भी ले पाता है, ज्ञान भी होता है। तो ऐसी राशि में अब गुरु जाएंगे तो वो क्या करेंगे? हालांकि ये परिवर्तन कब होगा? 21 के बाद होगा, पर चूंकि ये इस साल का बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन है तो इसकी हम थोड़ा सा डिटेल में बात कर लेते हैं, क्या करेगा ये। गुरु चौथे से पंचम में आ रहे हैं। सबसे पहली बात, जब भी गुरु का गोचर पंचम में होता है या नवम में होता है अति शुभ माना जाता है। सप्तम में और द्वितीय में भी शुभ है, जिनके सप्तम और द्वितीय भाव में होगा, पर धनु वालों के लिए बहुत ही शुभ है क्योंकि पंचम में अति शुभ माना गया है, ये अति शुभ माना गया है। क्या करेगा यहाँ आकर? पंचम में हो तो आपकी एजुकेशन, पढ़ाई लिखाई, प्रेम, आपकी परफॉर्मेंस, स्टॉक मार्केट से लाभ, संतान आपकी बहुत बढ़िया करेगी। आप किसी क्रिएटिव काम में हो, आप प्लेयर हो, क्रिएटिव काम में देखिए एक तरफ मीडिया है, फिल्म इंडस्ट्री है, एक्टिंग है, कोई राइटिंग करता है, कुछ डिज़ाइन करता है, उसी तरह जो स्पोर्ट्समैन है, पंचम भाव स्पोर्ट्स का भी है, किसी प्लेयर में है, गेम खेलते हैं, कंपटीशन में है, उनके लिए बहुत बढ़िया, शिक्षा के लिए बहुत बढ़िया है गुरु। इसके साथ साथ गुरु ये तो अपनी स्थिति से देंगे, पर इसके साथ साथ उनकी दृष्टियां भी रहेंगी गुरु की। कौन कौन सी? 1 2 3 4 5, पांचवी दृष्टि नवम भाव पर आएगी। जो पांचवी दृष्टि जो नवम भाव पर आ रही है तो नवम भाव की चीजों को शुभ करेगी, खासकर इस महीने, क्योंकि इस महीने 14 तारीख के बाद नवम भाव का स्वामी भी उच्च का हो जाएगा। तो नवम भाव क्या है? आपकी हायर एजुकेशन। अगर आप पढ़ाई लिखाई में कहीं बाहर जाके ऊंची शिक्षा देना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत बढ़िया हुआ। नवम भाव आपका पिता है, तो आपके पिता की लाइफ में कुछ अच्छे इवेंट्स, कुछ भाग्यशाली इवेंट होने का चांसेस यहाँ पर बन रहा है। नवम भाव शुभ कार्य है, धर्म है, उसकी तरफ आपकी ज्ञान के प्रति, धर्म के प्रति, रियल जो धर्म का सेंस है उसके प्रति आपकी रुचि बन सकती है। जैसे कि हम पूजा पाठ करते हैं, कर्म कांड करते हैं, जो कि कहीं ना कहीं अपरा हो गया, मतलब फिजिकल हो गया, और उसका एक लाभ है, पर आप उसके अंदर की जो सेंस है, उसकी जो नॉलेज, जिसको परा कहेंगे, ईश्वर है, उसको भी समझ जाएं तो क्या बात होगी। तो ये लोग आडंबरों के को सिर्फ बाहर से नहीं, उसको गहराई से समझना चाहते हैं किसी भी चीज़ को, वो आपके अंदर ये कहीं ना कहीं लाने की कोशिश करेगा। संतान से लाभ, स्टॉक मार्केट से लाभ, ये तो होगा ही होगा। साथ में पंचम भा-, ये पंचम राशि पर दृष्टि पड़ने से संतान सुख की प्राप्ति भी होगी, संतान सुख की प्राप्ति होगी। जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति आ सकता है जो आपको दिशा दिशा दिखा सके, जो आपको बता सके कि क्या करना है, जिसको हम गुरु कहते हैं। हमारे शास्त्रों में कहा गया है अतिथि देवो भव, ये सब जानते हैं, पर इससे पहले की तीन लाइन अक्सर भूल जाते हैं, और वो क्या है? पितृदेवो भव, मातृदेवो भव।
और गुरु तो देवो भवा है ही, तो गुरु उनमें से एक हैं। तो आपके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति जो आपको डायरेक्शन दे सके, वो सदगुरु भी हो सकते हैं जो आपको मोक्ष, मतलब धर्म कर्म अर्थ, इसके बाद जो मोक्ष आता है उसकी तरफ ले जाते हैं। इसके साथ साथ आपके आपके जिस, अगर आप डॉक्टर हैं तो वहाँ के गुरु भी गुरु ही हैं, शिक्षा दे रहे हैं कहीं ना कहीं। तो ऐसा व्यक्ति जो आपको कहीं ना कहीं आपको मार्गदर्शन कर सके, उससे आपकी मुलाकात हो सकती है। इसके साथ साथ गुरु की सीधी दृष्टि जो है केतु पर पड़ रही है, और गुरु की दृष्टि केतु पर पड़े तो स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्म के लिए बहुत अच्छा है। आपके बड़े भाई बहन की जिंदगी में कुछ अच्छी चीज़ें, शुभ घटनाएं होनी शुरू हो सकती हैं। आप भी बहुत दूर दृष्टि से काम लोगे, छोटी मोटी बातों पे ध्यान नहीं दोगे, आप गोल पे, लक्ष्य पे ध्यान दोगे, बड़ी पारी खेलना चाहोगे। आज की छोटे मोटे सुख दुख को छोड़कर आप आगे को देखोगे, क्योंकि जितने भी सुख हैं वो आपको पीछे ले जाते हैं। भोग, सुख, भोग, काम, एक तरफ आप कहते हो भोग है भाई, भोग रहे हैं, भोग मतलब भोग विलास में, दूसरी तरफ जब कोई बीमार होता है, परेशान होता है, बोलते हैं भोग रहा है व्यक्ति। ये जो सुख दुख, जो जो सुख है, भोग विलास है, ये आपको कहीं ना कहीं कमजोर करते हैं, बीमारियां देते हैं, एक लिमिट से ज़्यादा आते हैं। तो, तो इस चीज़ पे ध्यान रखना है। गुरु की दृष्टि, आप जिस पे ध्यान रखोगे और आपका ध्यान कहाँ पर रहेगा, लक्ष्य की तरफ होगा। लक्ष्य कैसे मिलता है? परिश्रम से मिलता है, पराक्रम से मिलता है, हैप्पीनेस, खुशी से मिलता है। प्लेजर में और खुशी में अंतर है। तो खुशी जो है वो लक्ष्य की तरफ आपको ले जाती है, प्लेजर आपको उससे दूर ले जाते हैं। अब बढ़ जाते हैं, गुरु का ये गोचर हो गया, लग्न पर भी आ गया, एकादश पर भी आ गया, नवम पर भी आ गया, ये हमने देख लिया। इसके साथ साथ जो बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन हो रहा है वो ये भी है, वो साल में एक बार हो रहा है। गुरु का तो बारह साल में एक बार हो रहा है, पर एक परिवर्तन जो इस साल के लिए बहुत विशेष है वो सूर्य का परिवर्तन है। वो कब होगा? चौदह तारीख के बाद होगा। सूर्य उच्च के हो जाएंगे पंचम में आकर। पढ़ाई लिखाई के लिए बहुत बढ़िया, हायर एजुकेशन के बहुत बढ़िया, गुरु की जो चीजें मिल रही हैं उनको उन सपोर्ट कर रहा है। यस, फेम भी आपको मिलेगा, फेम मिल सकता है। आपका ध्यान स्पोर्ट्स की तरफ जा सकता है, आपका ध्यान ऐसी परफॉर्मेंस की तरफ जा सकता है, कुछ जहाँ पे हम परफॉर्म करते हैं, कोई चीज़ को हमको कुछ करके दिखाना होता है, ऐसी चीज़ों में आपको मदद करेगा, कंपटीशन में आपको मदद करेगा। पंचम भाव में जब सूर्य हो तो पुत्र संतान के भी चांसेस रहते हैं, पर सूर्य बहुत ही गर्म ग्रह है और जो माताएं बहनें प्रेग्नेंट है थोड़ा ध्यान जरूर रखें। पर अल्टीमेटली ये शुभ गोचर है सूर्य का, भले ही पंचम में हो। ये हो गया एक विशेष गोचर की बात, जो कब रहेगा? चौदह तारीख के बाद। पर चौदह तारीख से पहले क्या रहेगा? चौदह तारीख के पहले गुरु और सूर्य यहाँ पर रहेंगे। ये भी एक बहुत अच्छा योग है। चौथे भाव में गुरु सुरूर, अगर आप, ये तो हायर एजुकेशन होती है, एक उससे कम की एजुकेशन है, इंटर, हाई स्कूल वगैरह, उसके लिए बहुत बढ़िया है। माता के स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा है। माता से जन्मभूमि से कुछ लाभ होगा। रियल एस्टेट, जमीन जायदाद से भी आपको कुछ लाभ लेने का योग बनता है। कब? पहले चौदह दिन में। और उसकी किसके बाद क्या है, हमने उसकी भी बात की। ये आपका यहाँ से आ गया। इसके बाद जो एक बहुत विशेष परिवर्तन है जो शुक्र का हो रहा है कि छह तारीख तक शुक्र राहु के साथ है, तो विशेष स्टॉक मार्केट से लाभ को दिखा रहा है। प्रेम के लिए अच्छा है, किसी मुलाकात के लिए अच्छा है, पर आपको मर्यादा का ध्यान करना होगा। ऐसा कुछ हो सकता है आप किसी के प्रति आकर्षित फील करें जो शायद आपको नहीं होना चाहिए, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। पर शुक्र यहाँ पर स्टॉक मार्केट से आदि के लाभ को आप दिखा रहे हैं, पर छह तारीख तक ही है। छह के बाद शुक्र यहाँ आ जाएंगे, छठे का स्वामी छठे में आपको कंपटीशन में विजय दिलाएगा। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी करो, आप अपनी बुद्धि के बल पर कुछ हासिल कर सकते हो। शुक्र अपनी राशि में हो तो आपको भोग विलास से, आलस्य से बचना है। देखिए, हम बहुत कुछ चाहते हैं जीवन में, पर सत्य तो यह है कि लक्ष्य जो है ना वो कुर्बानी मांगता है, बलि मांगता है। अब बलि का मतलब क्या हुआ? अपने आलस्य की कुर्बानी, काम वासना की कुर्बानी, प्लेजर के प्रति जो हमारा लगाव है उसकी कुर्बानी। प्लेजर को एंजॉय करना अलग चीज़ है, पर वो आपके में जब बाधक बन रहा है और आपको पता ही नहीं है, फिर वो गड़बड़ हो गई। आज करे सो कल कर, कल करे सो परसों, बहुरे कबहू कर ली जो उम्र पड़ी है बरसों। इन बातों से बचना है, आपने समय का सदुपयोग करना है। पढ़ के थक गए हैं, अगर आप स्टूडेंट हैं तो एक्सरसाइज कर लो, ध्यान कर लो, कुछ कुछ ऐसा करो जिससे आपके जीवन में निखार आए। फालतू की बातों में पैसा, मतलब पैसा और समय खर्च मत करो लाइफ में। ये शुक्र कहीं ना कहीं कह रहा है अगर आप ऐसा करोगे तो आपको रिजल्ट थोड़े अच्छे जाएंगे। फीमेल्स के साथ थोड़ी रेस्पेक्ट रखो। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जो फीमेल्स के साथ उतना कम्युनिकेशन उतना अच्छा ना रहे, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए, तो समझो अगर बाई चांस किसी एक फीमेल के साथ, दो फीमेल के साथ कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है। बहुत सारी अच्छी महिलाएं, बहुत सारी ग्रेट महिलाएं, या कह सकते हैं महिलाएं हैं, स्त्रियां हैं, लड़कियां हैं इस दुनिया में, तो उनकी रेस्पेक्ट आपको करना चाहिए, क्योंकि शुक्र छठे भाव में है और शुक्र इस चीज़ की दिखाते हैं। साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें, शुक्र साफ सफाई को दिखाने वाले होते हैं। क्रिएटिव रहें लाइफ में। पर शुक्र यहाँ पर आपको हीलिंग कैपेसिटी देगा। अगर कोई रोग हुआ था आपको तो वो ठीक हो सकता है, ये शुक्र यहाँ पे दिखा रहे हैं। आप अपनी बुद्धिमत्ता से चीज़ों का ज़्यादा अच्छा सॉल्यूशन निकाल पाओगे, ये यहाँ शुक्र करा रहे हैं। इसके बाद और क्या-क्या हो रहा है, और कुछ डेट्स पे आ जाते हैं जब थोड़ा मन अशांत रह सकता है, जहाँ थोड़ा आपको ना ऐसा लग सकता है कि भैया कुछ किसी ने धोखा कर दिया, या कोई बात उस तरह से नहीं हुई, या किसी से आप जो एक्सेप्ट कर रहे थे उसने वैसा नहीं किया, और उस दिन कोई बहुत बड़ा रिस्क भी नहीं लेना है। वो है आपके पंद्रह तारीख, सोलह तारीख, इस दिन शनि और चंद्रमा साथ में रहेंगे, मतलब कि चंद्रमा कुंभ में रहेंगे इस वजह से। इसके बाद दो और तीन तारीख जो है इस दिन भी एक विशेष है। दो और तीन तारीख जो है इस पे शनि और चंद्रमा की दृष्टि रहेगी शनि चंद्र शनि की चंद्रमा पे दृष्टि रहेगी। इसी तरह से 9, 10 और 19 और 20, इनमें भी 15, 16, 2, 3 और 20 तारीख थोड़ी सी टफ है। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, बंधु बांधवों से बना के रखनी है, आपस में प्रेम को बनाए रखना है। रहीमन धागा प्रेम का मत जोड़े चटकाए, जोड़े ते फिर ना जोड़े, जोड़े गांठ पड़ जाए। इसके साथ ही केतु का समय, केतु कहाँ पर है? तुला राशि में। केतु के पास से जब चंद्र जाएंगे तो थोड़ा सा आ, मन नहीं लगना चीजों में, आलस्य का आना, चीजों की व्यर्थता का आभास होना, ये सब रहता है, तो वो थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। ये होगा 6, 7 और 8 अप्रैल को, ठीक है। अच्छा योग जहां चीजें थोड़ी पॉजिटिवली जाएंगी, यह 1, 9, 10, इसमें भी 17, 18 बहुत अच्छा है, 26, 27 ये शुभ डेट है, अच्छी डेट है। ये क्यों है? गुरु की, या तो गुरु चंद्रमा के साथ में है या फिर गुरु चंद्रमा से केंद्र में है, इन बातों को ख्याल रखना है। फिर आप कहोगे देखिए 10 तो यहाँ पर भी है, 10 तो यहाँ पर भी है, इसका अर्थ सिर्फ यही हुआ कि 10 की जो डेट है वो उतनी खराब नहीं हुई, क्योंकि गुरु का कहीं ना कहीं एस्पेक्ट आपको हेल्प करने वाला है। इसी के साथ साथ बहुत ही शुभ दिन है, अक्षय तृतीया है 22 तारीख की, और 21 और 22 को चंद्र और जो है शुक्र यहाँ पर रहेंगे, यहाँ पर आपके 21 और 22 को इसी समय पे सूर्य भी उच्च के रहेंगे। तो अक्षय तृतीया इसी वजह से बहुत बढ़िया दिन माना जाता है। शुक्र अपनी राशि में, चंद्रमा उच्च के, सूर्य उच्च के, तो इस दिन कोई अच्छी शुरुआत कीजिए। आपका कोई आइडिया चल रहा था, आप कुछ करना चाहते थे, इंस्टाग्राम के थ्रू कोई अपनी मार्केटिंग करना चाहते थे, फेसबुक पर आप अपने लाइव करना चाहते थे, आप यूट्यूब पे कुछ ऐसे ही अपनी हॉबी को कोई फॉलो करना चाहते थे, डांस करना सीखना चाहते थे, स्विमिंग करना सीखना चाहते थे, लाइफ में कुछ करना चाहते थे, क्योंकि लाइफ का पर्पज ही है चलते रहना। चलते का मतलब क्या है? चलोगे तो ऊपर नीचे उतार चढ़ाव तो आएगा ही, पर कुछ नया सीखोगे, कुछ नई गलतियां होंगी और आगे बढ़ते रहना, कभी भी रुकना नहीं। रुकने का मतलब अगर आपका जॉब बहुत अच्छा चल रहा है, आपको पेमेंट भी सही आ रहा है, तो आप रुक गए हो। क्यों? आप नया तो कुछ सीख नहीं रहे हो ना, वो चीज़ आपको यूज टू हो जाएगी और एक समय बाद आपको दिक्कत आएगी, चैलेंज आप लेने से डरने लगोगे। अक्सर ऐसा होता है। तो जब आपका सब कुछ भी ठीक चल रहा है तब भी कुछ ना कुछ चैलेंजेस लेते रहो लाइफ में, ताकि आपको जो लाइफ है उसको एंजॉय करना सीखो। अब आगे बढ़ जाते हैं और सारे ग्रह क्या कह रहे हैं, मंगल क्या कह रहा है यहाँ पे। मैरिज लाइफ की और प्यार की बात कर लेते हैं। देखिए मैरिज लाइफ और प्यार की बात करें तो 21 तारीख के बाद थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि गुरु का यहाँ पे सहयोग आ जाएगा प्रेम के मामले में। और 6 तारीख भी ठीक है शुक्र की वजह से। 6 से और 21 के बीच में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, आपस में थोड़ी खटपट हो सकती है, इस चीज़ का ध्यान रखें। कम्युनिकेशन के अभाव में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग यहाँ पे हो सकती है, तो कम्युनिकेशन करें। कहीं ऐसा हो कि आप सोच रहे हो कि पहले वो बात करेगी, वो कहेगी, वो समझाएगी, और वो सोच रही हो कि पहले आप समझाओगे, ऐसा हो सकता है। या फिर आप सोच रही हो कि वो समझाएगा, वो कहेगा, उसको कहना चाहिए, और वो भी मतलब पहले आपके पहले आपके चक्कर में फालतू में मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है कई बार। तो रिश्तों में ईगो कैसा, इस चीज़ को ध्यान रखना। वैसे तो कहीं भी ईगो की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ईगो कहीं होता ही नहीं है, अपना बनाया हुआ कॉन्सेप्ट है जो बन जाता है और जो किसी चीज़ के लिए ज़रूरी है, पर ये समझना भी ज़रूरी है कि वो है नहीं। इसके बाद बुध और राहु रहेंगे यहाँ पर पूरे महीने, तो कहीं ना कहीं वाणी का ध्यान रखना है। राहु आपको मिसअंडरस्टैंडिंग करा सकते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग से बचना है। प्रथम संतान के साथ और एजुकेशन के मामले में भी आपको ना अपना फोकस रखना है। फोकस थोड़ा इधर उधर होगा राहु की वजह से, इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। वाणी थोड़ी थोड़ी कटु रह सकती है, इस चीज़ को आपको ख्याल में रखना है। इसके बाद शनि की बात कर लेते हैं। शनि तृतीय भाव में शुभ है, आपको पराक्रम, मेहनत, परिश्रम से लाभ होने वाला है। अगर आप हार नहीं मानोगे तो जीत आपकी ही होगी। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। क्योंकि अगर जो मन के मन से नहीं हारा और वो हार भी गया तो वो लेसन लेगा, समझेगा, उस चीज से भी सीख लेगा, वो भी उसकी जीत है। कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा, और वो तजुर्बा फिर आपको आगे लेके जाएगा। जैसे एडिसन थे, उनसे किसी ने कहा कि भाई आप इतनी बार फेल हुए, आपने बल्ब बनाया तो क्या तीर मार दिया? बोले मैं तो फेल हुआ ही नहीं, ऐसा कैसे हो सकता मैं फेल हुआ कि इतनी बार आपने एक्सपेरिमेंट किया और वो फेल हुए। बोले फेल नहीं हुआ, उससे मुझे पता लगा कि ये चीज़ ऐसे नहीं होती है, और तरह से करना पड़ेगा। तो कई बार एक ही चीज़ पे मतलब लगे रहना भी अच्छा है, फिर ये भी समझना जरूरी है कि इस तरह से होता भी है या कोई और रास्ता निकलेगा, वो भी मेहनती है, इस चीज़ को भी ध्यान रखें। अब बढ़ जाते हैं शनि की जो तीसरी दृष्टि है पंचम भाव पर, तो प्रेम के मामले में आपको सीरियस रहना पड़ेगा, रेस्पॉन्सिबल रहना पड़ेगा, तब चीजें आगे बढ़ेंगी। सिर्फ अगर आप चाहते हो लड्डू लड्डू खाओ तो काम नहीं चलेगा। शनि कह रहे हैं ये जो हिस्सा है, जो प्यार का है, जो पढ़ाई लिखाई का है, जो स्पेकुलेटिव गेन का है, यहाँ पर आपको एफर्ट और हार्डवर्क लगा के, अपना ध्यान लगा के चीजें करोगे तभी सफलता मिलेगी, क्योंकि शनि की नीच की दृष्टि भी है, आसानी से नहीं। शनि की दृष्टि पंचम पर आ, पिता के भाव पर आ रही है, पर पिता के भाव उच्च का है तो ठीक ही है। ये महीना थोड़ा सा पिता की लाइफ में कुछ हार्डशिप तो रहेगी, पर कुछ अच्छी चीजें भी लेकर आएगा। इसके साथ ही जो बारहवां भाव है वहां पर शनि की भी दृष्टि है और गुरु की भी दृष्टि है, खासकर 21 अप्रैल तक। तो 21 अप्रैल तक कोई यात्रा हो सकती है, खर्चा थोड़ा सा आपका बढ़ा रहेगा, माता के ऊपर कुछ खर्च हो सकता है, माता के स्वास्थ्य में कुछ अप डाउन्स रह सकते हैं, इस बात को आप याद रखिएगा। अब शनि भी हो गए, गुरु भी हो गए, गुरु यहाँ पर भी हो गए और यहाँ पर भी हो गए। राहु की बात भी हमने कर ली। राहु माता के स्वास्थ्य का आप हल्का सा ध्यान रखें। आ, और अगर कोई यात्रा करते हैं तो वहां पर थोड़ा शुरू में डिस्कम्फर्ट आपको होगा। बाकी पंचम में राहु ठीक ही है, कुछ ऐसी दिक्कत नहीं है। अब केतु की बात कर लेते हैं। केतु केतु का दो तरह का रहेगा, 21 से पहले 21 के बाद। 21 से पहले थोड़ा सा आपके बड़े भाई की लाइफ में कुछ उतार चढ़ाव रहे, बड़ा भाई बड़ी बहन आपके सीनियर्स, उनकी लाइफ में कुछ उतार चढ़ाव रहे हो सकते हैं। अगर आपकी खुद की समय चल रहा है तो ऐसे में मतभेद बन सकते हैं आपके अपने सीनियर्स से। धन के मामले में कहीं ना कहीं आपको धन देगा, पर 21 के बाद आपके लिए अच्छा स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म की तरफ आपकी ये रुचि करा देगा। तो ये हो गए सारे ग्रह हमने देख लिए, सारे धन के मामले में अच्छा हो गया, बढ़िया हो गया। करियर के मामले में अगर हम बात करें तो करियर के मामले में चेंज आ सकता है, कोई बदलाव आ सकता है। 21 तारीख तक कोई बदलाव आने का चांसेस है आपके इस बारे में। बिजनेस की बात करें तो बिजनेस में आपको धैर्य बना के रखना होगा, गुस्से पे थोड़ा आपको कंट्रोल करना होगा। एनर्जी जो है आप उसको अपना फोकस करके काम लेंगे तो ठीक है, तब तो आप बहुत अच्छा कर पाएंगे, अदरवाइज थोड़े मतभेद रह सकते हैं मंगल की वजह से। हालांकि मंगल यहाँ पर पंचमेश हैं और बारहवें भाव के स्वामी हैं, मतलब फॉरेन लैंड से, विदेश से आपको लाभ है, हो सकता है। पढ़ाई लिखाई से आपके जो चीज़ों को देखने का तरीका, आपका जो ज्ञान है वो आपको कहीं ना कहीं मदद करेगा। फिर मंगल आखिर में मंगल ही है और लग्न को देख रहे हैं तो इम्पेशेंस आपके अंदर रह सकता है, गुस्सा आपके अंदर रह सकता है और छोटी छोटी बातों के मद्देनजर आपके थोड़े से मतभेद बढ़ सकते हैं अपने बिजनेस पार्टनर के साथ। अदरवाइज ठीक ही है, क्योंकि मंगल यहाँ पर आकर राजयोग बना रहे हैं और खुद जो सप्तमेश है वो मंगल के भाव में जा रहा है, तो ये पंचम और सप्तम का महापरिवर्तन हो रहा है, जो बिजनेस के लिए अच्छा माना जाता है। खासकर बिजनेस के लिए भी अच्छा है, स्टूडेंट्स वगैरह उनके लिए भी अच्छा है, कोई क्रिएटिव काम करते हैं उनके लिए भी ये बढ़िया महीना रहने वाला है। तो अब आ जाते हैं हेल्थ के ऊपर। हेल्थ का बात करें तो हेल्थ के लिए भी महीना बढ़िया ही है, अच्छा ही है। पहले लग्नेश खुद लग्न में है, सूर्य के साथ है, अपने मित्र के साथ है, उसके बाद लग्नेश अपने पंचम भाव में जा रहा है जो कि मित्र की राशि है, तो महीना स्वास्थ्य के हिसाब से भी बहुत बढ़िया है। अगर हार्मोनल आपकी कोई डिजीज है तो उस पर आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं, हार्मोन से जुड़ी हुई, क्योंकि शुक्र जो है छठे भाव में रहेंगे इस वजह से। अब बढ़ जाते हैं त्योहारों की तरफ। पर उससे पहले मैं आग्रह करूंगा आप कोई कमेंट कीजिएगा, आपको वीडियो कैसा लगा है, अगर इससे कुछ आपको सहयोग मिला है, अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा। कमेंट में अगर आपके पास समय है तो ये भी बताइएगा कि क्या सुधार किया जा सकता है, इससे एक दिशा मिलती है और उसके लिए मैं आपका आभारी रहूँगा। इसके बाद हमारे त्योहारों की तरफ चलेंगे। त्योहारों को जानना बहुत ज़रूरी है, वो हमारे संस्कृति से, हमारे कल्चर से हमको जोड़ते हैं। जैसे हर एक सभ्यता है वैसे हमारी भी एक सभ्यता है और हमें उसका ज्ञान होना चाहिए। छः तारीख को हनुमान जयंती है, जिनका मंगल बहुत बेस्ट ना हो उनको हनुमान जयंती के दिन फास्ट करना बहुत बढ़िया रहेगा। चौदह तारीख को बैसाखी है, अंबेडकर जयंती है, ये बहुत महत्वपूर्ण आपका कह सकते हैं कि त्यौहार है। बाईस तारीख को अक्षय तृतीया है, किसी चीज़ की शुरुआत करने के लिए समय बहुत ही शुभ है।
छह तारीख को चैत्र पूर्णिमा है, जो हनुमान जयंती हमेशा चैत्र पूर्णिमा को होती है। सोलह तारीख को आपको वरुथिनी एकादशी है और एक तारीख को कमाधा एकादशी है, जो भगवान हरि विष्णु के भक्त हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये तिथि है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो नारायणाय। तीन और सत्रह का सोमा प्रदोष व्रत है। सोमवार को पड़ने वाला प्रदोष व्रत बहुत अच्छा माना जाता है। चंद्रमा मालेफिक हो या चंद्रमा उतने अच्छे ना हो तो और भी बहुत अच्छा, मन को शांति देने वाला होता है और सारा खेल मन का ही है। तो भगवान शिव की पूजा करना इसीलिए बहुत ही उत्तम है। ओम नमः शिवाय। अठारह तारीख की शिवरात्रि है, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम। नौ तारीख को संकष्टी है, गणेश जी से केतु से जोड़ा हुआ है। केतु की अगर आपकी दशा महादशा चल रही है, रिजल्ट बहुत अच्छे नहीं आ रहे हैं, तो आपको हर संकष्टी का फास्ट करना चाहिए। संतों के साथ, उनके लिए संतों से साथ रहना, उनके संग में आना बहुत ज़रूरी है। उनकी सेवा आदि करना बहुत, सेवा से भी ज़्यादा अगर उनका साथ आपको मिल सकता है तो बहुत बढ़िया। कई बार अच्छी बुक्स पढ़ना भी संतों के साथ जैसा ही होता है। इसके बाद 20 तारीख की अमावस्या और 14 तारीख की मेष संक्रांति। अमावस्या हमारे पितरों से जुड़ा हुआ त्यौहार है, तो अपने पितरों के प्रति रेस्पेक्ट, अपने ट्रेडिशन को जानना और इस दिन घर की सफाई करना, गरीबों के लिए कुछ करना, आपको जो लगता है कि भाई किसी तरह से परेशान है उसकी हेल्प करना, अपने पितरों के नाम से भी कुछ करना बहुत बढ़िया रहेगा। यही संक्रांति के दिन भी है। जो दिन जो लोग अमावस्या को पैदा हुए हैं उनको अमावस्या का फास्ट बहुत हेल्प करता है। जो लोग संक्रांति के दिन पैदा हुए हैं उनको संक्रांति का फास्ट बहुत अच्छा रहता है। अब बढ़ते हैं इस वीडियो की समाप्ति की तरफ। अब मैं आपसे विदा लेता हूं, आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें। नमस्कार।